हे गाइस, देखिए आज हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि मान लो कि वो लाखों रुपए का स्टॉक है, लेकिन वो आजकल के डेट में कौड़ियों के भाव मिल रहा है। और भाई मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अब यही भाव में हर गिरावट में जिसने खरीदने की कोशिश की है, आने वाले लंबे समय में वही एक दिल से करोड़पति बनेगा। भाई देखो पैसे से तो सभी बन जाते हैं, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ दिल से भी कोई इंसान बनता है, मतलब उनको ऐसा लगता है कि हाँ जितना पैसा मुझे चाहिए था उतना मैंने Market से निकाल लिया करके। तो सबसे बात करते हैं, देखिए सबसे पहले हम कम, क्या देखते हैं भाई, कहीं पर भी अगर आप कोई भी बिजनेस करते हो, अगर मान लीजिए अगर आप समोसा भी, अ, समोसा का ये, अ, कुछ भी लगाते हो, समोसा भी अगर आप बेचते हो वगैरह कहीं पर भी, तो आप क्या सोचते हो, क्या सोच के बेचते हो कि भाई मुझे पब्लिक का सेवा करना है? नहीं, अगर आप कहीं पर पेन या बुक भी बेचते हो या बड़ा बड़ा गोल्ड डायमंड वायमंड जो भी आप काम करते हो, क्या सोचते हो? आप यही सोचते हो ना कि भाई प्रॉफिट कितना होगा, और प्रॉफिट कितना होगा वो छोड़े, प्रॉफिट होगा ना, बस ये पता होना चाहिए। उसी तरीके से जिस कंपनी का हम शेयर खरीद रहे हैं वो भी तो पता होना चाहिए क्या ये कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, तभी तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। देखो कॉमन वर्ड होता है, आपने स्कीम में, अ, नाइनटीन एटी स्कीम के ये डायलॉग तो सुना ही होगा, कॉलेज या स्कूल जो भी हो, ओल्ड हो या न्यू, लेकिन यहाँ पर एक, अ, जो चैप्टर होता है कॉमन होता है, वो क्या होता है भाई सिलेबस में, वो क्या होता है कि अ, कॉमन क्या होता है, वो होता है प्रॉफिट। तो वही चीज़ यहाँ पर भी देखना, कंपनी में अगर देखोगे 2019 में तो ये कंपनी का प्रॉफिट कितना बताया जा रहा है आपको, तो कंपनी का प्रॉफिट देख सकते हैं 23,000 के आसपास बताया जा रहा है, एग्जैक्ट 23,000। यहाँ पर देख सकते हैं दिसंबर 2009, सॉरी 2019 और अभी दिसंबर 2020 बताया जा रहा है। पूरे एक साल का डिफरेंस में अगर आप देखो तो कंपनी प्रॉफिट में है या लॉस में है, तो भाई यहाँ पर देख सकते हैं twenty three thousand two sixty seven बताया जा रहा है, twenty three thousand six sixty five बताया जा रहा है, twenty four thousand five seventy बताया जा रहा है, यहाँ पर आपको twenty five thousand nine twenty seven बताया जा रहा है। मतलब कंपनी का प्रॉफिट कंटिन्यू इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज नहीं हुआ। ये हमारे और आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि जिस कंपनी में पैसा डाल रहे हैं वो कंपनी अभी प्रॉफिट में चल रही है। उसके बाद देखो भाई होल्डिंग की बात करते हैं कि देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपको लगता है कि ये 2 रुपये का शेयर ना प्रॉफिट देने वाला है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर एक गरीब इंसान भी हो, अगर वो मिडिल क्लास का भी बंदा हो ना, तो मुझे लगता है वो जितना हो सकता है कोशिश करेगा पूरे कंपनी को खरीद लेने के लिए। उसी तरीके से यहाँ पर देखेंगे कि प्रमोट देखो, उसी तरीके से देखेंगे किसने किसने कितना हिस्सेदारी खरीदा है इस कंपनी में। अब देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये कंपनी को आप हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड करोड़ का Market कैप है, इतना बड़ा। भाई मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि निफ्टी की दशा बदल सकती है, मतलब हवा का रुख बदल सकता है। अगर ये अच्छा खासा तेजी आया तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ निफ्टी को खींच के ऊपर भी लेके जा सकता है, अगर गिरावट आया तो निफ्टी को खींच के नीचे भी लेके आ सकता है। आप रिलायंस या H D F C bank मत सोचिएगा, ऐसा नहीं बता रहा हूँ मैं। तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अगर आप देखेंगे तो लगभग यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, एक मिनट, तो ये है 13% के आसपास। मतलब भाई ये प्रमोटर्स की हिस्सेदारी आपको कितना बताया जा रहा है, तो लगभग आपको 13% के आसपास ही बताया जा रहा है। सही है, 13.15 आपको बताया जा रहा है, 12.95, मतलब प्रमोटर्स ने थोड़ी बहुत हिचकिचाहट यहाँ पर दिखाई है। उसके बाद देखेंगे फोरेन वालों की हालचाल, फोरेन वाले क्या कर रहे हैं भाई। फोरेन वाले के पास देख सकते हैं लगभग 31% के आसपास माल बचा हुआ है। यहाँ पर देख लीजिए अभी उन्होंने क्या कर दिया, 32 के आसपास कर दिया, मतलब माल खरीदा। और डोमेस्टिक वालों के हालचाल अगर आप देखें तो 23 के आसपास था, 24 था, अभी देख लीजिए 24 ही है, देख सकते हैं 23.98 आपको बताया जा रहा।
Twenty four, twenty three point seven five, twenty four, मतलब यहाँ पर डोमेस्टिक वाले पे सही है भाई। और पब्लिक की हाल चला कर देखेंगे तो पब्लिक भी सेम ही है, मतलब जितना माल है वो खरीदने की कोशिश ही कर रहे हैं, बेचने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। मतलब यहाँ पर हुआ क्या, देखो भाई प्रमोटर्स क्या कर रहे हैं, देखो जो अगर प्रोफेशनल बिजनेस होता है भाई, अपना फैमिली से लेन देन है, तो वो क्या होता है, प्रोफेशनल बिजनेस में प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी ज़्यादातर नहीं रखते, वो क्या करते हैं थोड़े थोड़े टुकड़ों में सबको बांट देते हैं, पब्लिक को अपॉर्चुनिटी देते हैं। तो जिस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं भाई, मैं उसको बता देना चाहता हूँ कंपनी का नाम क्या है, तो उसका नाम है भाई इन्फोसिस। देख लो भाई, ये लाखों रुपए का शेयर है और ये बोनस और डिविडेंड देने में भी कभी भी नहीं हिचकिचाता। अगर आप देखोगे बोनस, तो <coughs> इस कंपनी ने बोनस कई बार दिया, कई बार दिया भाई, अनगिनत, मतलब लाखों रुपए का शेयर है, तभी तो इसने बोनस दिया। बोनस दे देके तो ये लाखों रुपए का शेयर बन चुका है। हर देख सकते हैं, आपको बताया जाता है 2004 से ही 2020 तक इसने कई बार बोनस दे रखा, पाँच छः बार तो इसने दे ही दिया। सोच सोच लो, बड़ा बोनस दिया। और उसके बाद कंपनी को जब भी बेनिफिट होता है तो डिविडेंड देता है। देखिए आपको मैं आपको बता देना चाहता हूँ, एक साल में लगभग ये कंपनी जो है तीन से चार बार ये आपको डिविडेंड दे देती है। तो भाई देखो, कंपनी डिविडेंड क्यों देती है, डिविडेंड का मतलब क्या होता है? देखो कंपनी को अगर प्रॉफिट हो रहा और कंपनी के पास प्रॉफिट होने के बाद, सारा एक्सपेंसेस खर्च करने के बाद, हर जगह इन्वेस्टमेंट करने के बाद जो कैश बचता है ना एक्स्ट्रा में, मतलब मान लो कि भाई कि आपके पापा बिजनेस कर रहे हैं और आपको आपके पापा का जो सैलरी है मान लीजिए कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ वो बिजनेस से अर्न कर लेते हैं। अगर मान लीजिए कि आ, किसी फेस्टिवल का मौसम है भाई, फेस्टिवल सीजन चल रहा है और फेस्टिवल सीजन में आपको मान लीजिए कि आपके पापा का फिफ्टी थाउजेंड से आपको हो गया एटी थाउजेंड या वन लाख के आसपास प्रॉफिट हो गया, तो आपको पापा क्या बोलेंगे कि भाई रख लो, अपने घर में क्या करेंगे, अपने बच्चे को बोल सकते हैं खुशी के तौर पर लो फाइव हंड्रेड रुपीज़ या थाउजेंड रुपीज़ तुम भी फेस्टिवल में इंजॉय करो करके, ऐसे बोल सकते हैं, सही है। लेकिन अगर मान लीजिए उनको प्रॉफिट नहीं हुआ, अगर नुकसान होता तो क्या बोलेंगे, वो बोलेंगे कि भाई फाइव हंड्रेड ले लो, थाउजेंड रुपीज़ ले लो, नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे भाई? उल्टा उनको जो फिफ्टी थाउजेंड होना था ऊपर से इनको क्या हुआ, फोर्टी थाउजेंड के आसपास हुआ प्रॉफिट, थर्टी थाउजेंड के आसपास, तो नहीं देंगे। तो अगर कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट होता है ना और जो पैसा बच जाता है एक्स्ट्रा के तौर पर ना, वो क्या करती है, सारे शेयर होल्डर को बांट देती है। यहाँ देख लीजिए 2019 की बात की जाती है तो कंपनी ने तीन बार तो इसने डिविडेंड में ही पैसा दे डाला, मतलब हर हर बार मुनाफा हो रहा और 2020 में इसने जो है दो बार दे डाला, मतलब कभी भी कंपनी को प्रॉफिट होता है तो भाई हर बार ये देती है। और अभी जो इन्फोसिस का टारगेट है भाई बढ़ाया जा रहा है, बहुत आगे बढ़ाया जा रहा है और लोग अभी मुझे लगता है कि नज़रअंदाज करने की कोशिश भी कर रहे हैं ऐसे अच्छे वाले स्टॉक को, क्योंकि आज के डेट में ही अगर आप देखोगे तो इसका जो टारगेट है आपको बताना स्टार्ट हो गया है कि इसका जो टारगेट आपको बताया गया है सिक्सटीन सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास बताया जा रहा है, वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास बताया जा रहा है। हर जगह देखिए one thousand six hundred, one thousand six hundred हर जगह आपको बताया गया। मतलब आप देख लीजिए, एक तो ऐसा भी बताया जा रहा है कि वन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी के आसपास बताया जा रहा है, मतलब वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास बताया जा रहा है। तो ये वो स्टॉक हैं जो भाई <coughs> लाखों में मिलते हैं, ये वो स्टॉक है जो लाखों में मिलते हैं, हमें कभी भी सस्ते में और रस्ते में नहीं मिल सकते, क्योंकि ये IT वाले स्टॉक है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपको बताना चाहता हूँ, क्लाउड बेस्ड बिजनेस जितने भी हैं ना, जिसके वजह से हम और हमारी दुनिया चल रही है, और इसी के वजह से आज के डेट में आप वीडियो भी देख रहे हो। अगर IT company नहीं होती तो मुझे नहीं लगता कि वीडियो देखना इतना आसान होता, फ़ोन को चलाना, लैपटॉप चलाना, सिस्टम चलाना या किसी कंपनी को भी चलाना ईजी नहीं होता, बहुत मुश्किल होता, क्योंकि क्लाउड के चलते, क्लाउड बिजनेस के चलते जो है ये IT sector जो है सभी को जो है ईजी ईजी वे में, easy to understand and easy to handle ऐसे प्रोडक्ट जो है सभी लोगों को प्रोवाइड करती है।
और ऊपर से आज एक कंपनी में डील भी हुआ, आपको बताया जा रहा है इन्फोसिस इज़ फ्रंट रनर, मतलब फ्रंट रनर आप सोच सकते हो जो सबसे फ्रंट में है for 1.5 billion Pfizer deal. तो जो फाइजर के लिए इसने जो डील किया है यहाँ पर देख सकते हो 1.5 बिलियन। देखो भाई ये जो, जो भी डील होती है ना, याद रखो अगर प्रॉफिट हो रहा है तो ही डील करते हैं, अगर लॉस हो रहा है तो भाई डील वील कुछ नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं। भाई लॉस है तो क्या करें करके, और जिसकी वजह से ठीक आपको टारगेट दिया जा रहा है 1600 के आसपास। और ये कोई ऐसा टारगेट नहीं है कि भाई तीन महीने के बाद, एक क्वार्टर के बाद, या छः महीने या साल भर दो साल में अचीव होगा, नहीं, ये कब आपको अचीव हो जाएगा वो पता भी नहीं चल सकता, ये कब आपको अचीव हो जाएगा पता भी नहीं चल सकता। और इन्फोसिस जैसी कंपनी 5.5 लाख करोड़ का जो Market कैप है, मतलब बहुत अच्छी कंपनी है, ये चाहे तो निफ्टी की रुख बदल सकती है, हवा का रुख बदल सकता है निफ्टी का। बाकी आपकी मर्जी भाई, आप देख लो। देखो मैं किसी भी चीज़ को खरीदने बेचने नहीं बोला हूँ, वैसे भी इन्फोसिस लार्ज कैप की iT कंपनी जो लंबे समय में आपको अगर बोनस दे दिया तो सोच लो लंबे समय तक जो वेट कर सकता है वही दिल से लखपति बनेगा भाई, क्योंकि उन्हीं को जो है बोनस मिलेगा। और कंपनी के पास जितना ज़्यादा रिजर्व होगा ये कभी भी आपको बोनस वगैरह दे सकती है, याद कीजिएगा। ये वो कंपनी है जो आपको पैसे जो है फ्री में बांटने वाली है, ऐसी होती है। तो लंबे समय का गेम है भाई, अच्छी कंपनी अगर आपको सस्ते वैल्यूएशन पर मिल जाओ, टारगेट भी काफ़ी अच्छा है तो बड़ा मुनाफा बन सकता है। बाकी आपकी मर्जी भाई, किसी को ब्लाइंडली बिलीव नहीं करना चाहिए। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एलिस ब्लू में ओपन कर सकते हो। इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस बताया जा रहा है। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना बेस्ट है। आप स्टॉक जीरोधा एंजल एलिस ब्लू, कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप कहाँ ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हैं। आप स्टॉक में नॉर्मल ऑर्डर सही है, इंट्राडे कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है। जीरोधा एंजल का हाल चाल अगर आप देख लोगे तो भाई नॉर्मल इंटरडे सही है, बाकी कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक लो, दूसरे का एवरेज है। तीसरा देखोगे एलिस ब्लू में तो सभी बेस्ट है, एक गुड है तो दूसरा वेरी गुड देखने को मिला, मतलब एलिस ब्लू में सारे फीचर्स एंड फैसिलिटीज़ आपको अच्छे देखने को मिल रहे हैं। कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट वगैरह भी कर सकते हो। कंपनी को कई जगह अवार्ड भी मिल रखा है, बिल्कुल फ्री में आपका डीमेट अकाउंट ओपन होता है, एक रुपये भी आपसे चार्जेस नहीं लिया जाता। तो अच्छी बात है भाई, आप डिस्क्रिप्शन में जाके आराम से लाइफ टाइम के लिए इस सर्विसेज का इंजॉय कर सकते हो। और कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी तकलीफ आ रही है डीमेट अकाउंट ओपन करते हो उसमें डायरेक्ट इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, एसएमएस कीजिए, बोलिए भाई मुझे ये प्रॉब्लम है, ये आपको हेल्प करेंगे। सही है, क्योंकि ये ब्रोकर का नंबर है, एलिस ब्लू का ब्रोकर का नंबर है, और ऊपर से ये आपको टेलीग्राम चैनल में भी ऐड करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।